आओ बच्चों, पाठ तेरह, मैं सबसे छोटी हूँ। ये कविता है, पहले इसे पढ़ लेते हैं। मैं सबसे छोटी हूँ, तेरी गोद में सोऊं, तेरा आंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा माँ तेरे साथ, कभी न छोड़ूं तेरा हाथ। बड़ा बनाकर पहले हमको तू पीछे चलती है मात, हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात। अपने कर से खिला धुला मुख, धूल पोंछ सज्जित कर गात, थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुख परियों की कहानी बात। ऐसी बड़ी न होऊं मैं, तेरा सरे न खोऊं मैं, तेरे आंचल की छाया में छिपी रहूं निस्पृह निर्भय, कहूँ दिखा दे चंद्रोदय। इस कविता को लिखा है सुमित्रानंद पंत ने। आओ इसको अर्थ से समझें। मैं सबसे छोटी हूँ, तेरी गोद में सोऊं। इसमें कवि कह रहे हैं कि मैं सबसे छोटी, तेरी गोद में सोऊं। मैं सबसे छोटी हूँ और तेरी गोद में ही सोऊं। तेरा आंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा मैं तेरे साथ। यहाँ अंचल का मतलब है आंचल। तेरा आंचल पकड़ कर माँ मैं तेरे साथ ही इधर उधर फिरूं, कभी ना छोड़ूं तेरा हाथ, तेरा हाथ मैं कभी नहीं छोड़ूं। कवि कह रहा है कि मैं छोटी सी हूँ, तेरी गोद में ही सोऊं और तेरा हाथ पकड़कर मैं इधर उधर तेरे साथ जाऊं घूमूं। बड़ा बनाकर पहले हमको तू पीछे चलती है मात, हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात। बड़ा बनाकर पहले हमको, पहले हमको तू बड़ा करती है, पीछे तू पीछे चलती है मात। माता तू बड़ा बनाने के लिए बड़ा बनाती है और हमारे पीछे पीछे चलती है। हाथ पकड़ फिर सदा हमारे, हमारा हाथ हमेशा पकड़ कर साथ नहीं फिरती दिन रात। फिर जब हमें बड़ा बना देती है तो पहले की तरह हमारा हाथ पकड़कर दिन रात नहीं घूमती है।
अपने कर से खिला, कर मतलब हाथ से, अपने हाथ से खिलाकर और मुख से धूल को पोंछकर, धूल से पोंछकर, और गात मतलब शरीर, हमारे शरीर को सुंदर साफ बनाती है। थमा खिलौने नहीं सुनाती, अब हमें खिलौने भी नहीं देती और ना ही सुनाती है हमें सुख परियों की बात, हमें परियों की भी बात अब तू नहीं सुनाती है। ऐसी बड़ी ना हूँ मैं, ऐसी बड़ी मुझे नहीं चाहिए कि मैं बड़ी हूँ। तेरा स्नेह ना खोऊं मैं, जो तेरा प्यार है ना, जो पहले जो प्यार करती थी बचपन में, वैसा प्यार तेरा नहीं रह गया है, वो मैं नहीं चाहती कि मैं बड़ी हूँ और तुम्हारा स्नेह प्यार खो दूँ। तेरे आंचल की छाया में छिपी रहूँ, कह रहे हैं कि तेरी आंचल की छाया में मैं हमेशा निडर होकर छुपी रहूँ। कहूँ दिखा दे चंद्रोदय, चंद्रोदय चांद का निकलना, अपने गोद में उठाकर मुझे चांद कैसे निकल रहा है वो दिखा दे। आओ इसका भावार्थ समझें। इस कविता में एक छोटी बच्ची अपनी माँ से कह रही है कि हे माँ, मैं सदा सबसे छोटी बनी रहना चाहती हूँ, क्योंकि तुम मुझे खूब लाड प्यार दोगी, मैं तुम्हारी गोद में ही सो सकूंगी, मैं सदा तुम्हारे आंचल पकड़कर तुम्हारे साथ साथ घूमा करूंगी और तुम्हारा हाथ कभी नहीं छोड़ूंगी। बच्ची अपनी माँ से शिकायत करते हुए कहती है कि पहले तो तुम बड़े हमें बड़ा बना देती हो और फिर बड़ा होने के बाद हमें पहले जैसा प्यार नहीं करती, तुम हाथ पकड़कर मेरे साथ नहीं घूमती। आप पहले अपने हाथों से भोजन खिलाती थी, मुंह धुलाती थी और हाथों में से शरीर से धूल पोंछकर हमें सुंदर बनाती थी, खेलने के लिए खिलौने देती थी, परियों की कहानी सुनाती थी, परंतु अब बड़े होने पर यह सब तुम नहीं करती। कविता के अंत में बच्ची कहती है कि ऐसे बड़े होने का भी क्या लाभ, जिसके कारण मेरी माँ का प्यार छूट जाए। मैं बड़ी होकर माँ के प्यार को खोना नहीं चाहती। मैं तो तुम्हारे आंचल में छाया में छिपकर इच्छाओं से रहित निडर होकर चांद को निकलने देखना चाहती हूँ। मैं बड़ी होना नहीं चाहती। बच्चों, अगर आप कविता का भावार्थ जो मैंने बोला है अगर अपनी कॉपी में लिख लेंगे, इससे तुम्हें कविता भी समझ आ जाएगी, उसका अर्थ समझ आ जाएगा और उसके बाद तुम्हें इसके क्वेश्चन आंसर भी लिख सकोगे। बिना याद करे हुए भी अगर तुम भावार्थ अच्छे से समझ लोगे तो प्रश्नों के उत्तर भी तुम दे सकते हो।
पहले शब्द अर्थ बोल लेते हैं। अंचल, इसका अर्थ है आंचल। छलना, इसका मतलब है धोखा देना। कर, इसका अर्थ है हाथ। सज्जित, इसका अर्थ है सजाना। गात, इसका अर्थ है शरीर। स्नेह, इसका अर्थ है ममता। निर्भय, बिना डर के। चंद्रोदय, इसका अर्थ है चाँद का निकलना। आओ प्रश्न अभ्यास की तरफ चलें। कविता से पहला, कविता में सबसे छोटी होने की कल्पना क्यों की गई है? दोबारा प्रश्न दोहराएँगे। कविता में सबसे छोटी होने की कल्पना क्यों की गई है? इसका उत्तर देंगे, घर के सबसे छोटे सदस्य को घर के सभी लोगों का सबसे अधिक प्यार मिलता है और खासकर माँ के साथ तो उसका जुड़ाव बहुत ज़्यादा ही होता है, इसीलिए कविता में सबसे छोटे होने की कल्पना की गई है। इसका उत्तर एक बार और दोहराएँगे। घर के सबसे छोटे सदस्य को घर के सभी लोगों का सबसे अधिक प्यार मिलता है और खासकर माँ के साथ तो उसका जुड़ाव कुछ ज़्यादा ही होता है, इसलिए कविता में सबसे छोटे होने की कल्पना की गई है। दूसरा, कविता में ऐसी बड़ी ना हूँ मैं क्यों कहा गया है? क्या तुम हमेशा छोटा बने रहना पसंद करोगे? फिर से प्रश्न दोहराएँगे। कविता में ऐसी बड़ी ना हूँ मैं क्यों कहा गया है? क्या तुम भी हमेशा छोटे बने रहना पसंद करोगे? इसका उत्तर देंगे, अपने माँ के स्नेह को हमेशा पाने के लिए, हमेशा उसकी ममता के आंचल के साए में रहने के लिए कविता में ऐसी बड़ी ना हूँ मैं कहा गया है, क्योंकि बड़ा होने पर माँ बच्चे को खिला पिलाकर, खिलौने देकर बहला देती है और उसे परियों की कहानी भी नहीं सुनाती। इसका उत्तर एक बार फिर दोहराएँगे। अपने माँ के स्नेह को हमेशा पाने के लिए, हमेशा उसकी ममता के आंचल के साए में रहने के लिए कविता में ऐसी बड़ी ना हूँ मैं कहा गया है, क्योंकि बड़ा होने पर माँ बच्चे को खिला पिलाकर, खिलौने देकर बहला देती है और उसे परियों की भी कहानी नहीं सुनाती।
अगला, आशय स्पष्ट करो। हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात। दोबारा करेंगे इसको, दोहराएँगे। आशय स्पष्ट करो। हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात। इसका उत्तर देंगे, कविता के अंतर्गत इन पंक्तियों का आशय ये है कि बच्ची अपनी माँ से कहती है कि माँ, बड़ा होने पर तुम हमें नहला धुलाकर खिलौने देकर अपने आप खेलने के लिए छोड़ देती हो। अर्थात जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं वैसे वैसे माँ का साथ छूटता जाता है, वह निरंतर हमारे साथ नहीं रह पाती है। इसका उत्तर फिर देंगे, कविता के अंतर्गत इन पंक्तियों का आशय यह है कि बच्ची अपने माँ से कहती है कि माँ, बड़ा होने पर तुम हमें नहला धुला कर खिलौने देकर अपने आप खेलने के लिए छोड़ देती हो। अर्थात जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं वैसे वैसे माँ का साथ छूटता जाता है, वह निरंतर हमारे साथ नहीं रह पाती। चौथा, अपने छुटपन में बच्चे अपनी माँ के बहुत करीब होते हैं। इस कविता में नज़दीकी की कौन कौन सी स्थितियाँ बताई गई हैं? इस प्रश्न को फिर दोहराएँगे। अपने छुटपन में बच्चे अपनी माँ के बहुत करीब होते हैं। इस कविता में नज़दीकी की कौन कौन सी स्थितियाँ बताई गई हैं? उत्तर देंगे, जैसे बचपन में माँ हमारा मुंह धोती थी, हमें नहलाती थी, हमें खिलौने देकर परियों की कहानियाँ सुनाया करती थी और साथ ही में हाथ पकड़कर कहीं जाना हो तो बाहर हाथ पकड़कर ही जाती थी। इस कविता में ऐसी नज़दीकी की स्थिति बताई गई है।
कविता से आगे, तुम्हारी माँ तुम लोगों के लिए क्या-क्या काम करती है? उत्तर देंगे इसका, तुम फिर दोहराएंगे, तुम्हारी माँ तुम लोगों के लिए क्या-क्या काम करती है। और ये हमने सोचकर बताना है इसका आंसर। प्रस्तुत कविता में माँ अपने बच्चों को गोदी में सुलाती है, सदा अपने आंचल के साए में रखती है, खाना, नहलाना धुलाना, सजाना संवारना और परियों की कहानी सुनाना आदि कार्य करती है। हम बच्चों को भी चाहिए, यह क्यों कहा गया है कि बड़ा बनाकर माँ बच्चे को छलती है? ये इसलिए कहा गया है कि जैसे ही बच्चे बड़े हो जाते हैं वो ना ही बच्चों को कहानी सुनाती है, ना ही वो हाथ पकड़कर घुमाती है, क्योंकि वो उनको वो काम करना वो सब सिखा देती है कि कैसे अपना पढ़ना है, कैसे खेलना है, वो बच्चे सीख जाते हैं। इस तरीके से इस, इस लाइन का ये आंसर ये बना। अगला, उन क्रियाओं को गिनाओ जो इस कविता में माँ अपनी छोटी बच्ची या बच्चे के लिए करती है। दोबारा दोहराएंगे, उन क्रियाओं को गिनाओ जो इस कविता में माँ अपनी छोटी बच्ची या बच्चे के लिए करती है। उत्तर देंगे, इस कविता के आधार पर माँ छोटी बच्ची को उसके जो धूल, धूल में खेल के आई है उसका मुंह साफ करती है, शरीर साफ करती है, उसे सजाती है, साफ कपड़े पहनाती है, उसे खाने को देती है और अपनी गोद में उसे सुलाती है। अनुमान और कल्पना। इस कविता के अंत में कवि माँ से चंद्रोदय दिखा देने की बात क्यों कर रही है? चांद के उदित होने की कल्पना करो और अपनी कक्षा में बताओ। दोबारा दोहराएंगे, इस कविता के अंत में कवि माँ से चंद्रोदय दिखा देने की बात क्यों कर रही? चांद के उदित होने की कल्पना करो और अपनी कक्षा में बताओ। इसका उत्तर देंगे, नन्हे बच्चे नादान होते हैं, उनके लिए उसकी माँ ही सब कुछ होती है। उन्हें लगता है कि उनकी माँ संसार के सारे कार्य कर सकती है, इसीलिए उन्हें आसमान के सूर्य, चांद, सितारे मांगने में जरा भी हिचकिचाहट नहीं होती।
बच्चे चाँद को प्यार से चंदा मामा भी कहते हैं, जिससे सीधा संबंध माँ से है। चाँद दिखाने के बहाने उन्हें माँ का स्पर्श और स्नेह भी मिल जाता है। इसका उत्तर फिर से दोहराएँगे। नन्हे बच्चे नादान होते हैं, उनके लिए उनकी माँ सब कुछ होती है। उन्हें लगता है उनकी माँ संसार के सारे कार्य कर सकती है, इसलिए उन्हें आसमान के सूर्य, चाँद और सितारे मांगने से जरा भी हिचकिचाहट नहीं होती। बच्चे चाँद को प्यार से चंदा मामा भी कहते हैं, जिसके सीधा संबंध माँ से है। चाँद दिखाने के बहाने उन्हें माँ स्पर्श करती है और उन्हें प्यार भी मिल जाता है। भाषा की बात। नीचे दिए गए शब्दों में अंतर बताओ, उनमें क्या फर्क है। स्नेह, प्यार, प्रेम भी प्यार, शांति, इसका हमने क्या अंतर बताना है दोनों में। शांति जो होती है जहाँ पे बैठ के शांति मिलती है, सन्नाटा जहाँ पे कोई भी नहीं होता, सन्नाटा। धूल जो मिट्टी होती है और राख जो किसी चीज को लक्कड़ पत्तों को जला के बनती है वो राख होती है। ग्रह नक्षत्रों को कहते हैं, ग्रह घर, निधन किसी की मृत्यु हो जाती है नहीं, और निर्धन जिसकी मृत्यु हो जाती है, निधन जो गरीब होता है, सम्मान जो कि इज्जत है और सामान जो कि वस्तु है। नीचे में दिन रात शब्द आया है, दिन रात का विलोम है। तुम ऐसे चार शब्दों के जोड़े बना सोचकर लिखो जो विलोम शब्दों से मिलकर बने हों। जोड़े के अर्थ समझाने के लिए वाक्य भी बनाओ। दिन रात है जैसे, तो हम इसमें ये मैं लिख के ही बताऊँगी।